हेलो डियर फ्रेंड, आप सभी का आपके अपने online shikshan के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज हम लोग पवन सीरीज के Very Short Question यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न करेंगे। तो इससे पहले बात कर लेते हैं कि संस्कृत में टोटल जितना भी आपके सिलेबस में जितने भी चैप्टर थे, तो चैप्टर वाइज हम लोगों ने सब कुछ अच्छे से पढ़ लिया, कुछ भी छोड़ा नहीं गया है। चाहे वो आपका चैप्टर से कुछ हो, वेरी मतलब कि इम्पोर्टेंट चैप्टर हो, और कुछ थ्योरी के चैप्टर भी थे, तीन चार थ्योरी के चैप्टर थे, तो वो भी छोड़े नहीं गए, आपको पढ़ाया गया है। भले उससे क्वेश्चंस कम आते हैं बट आपको पढ़ाया गया है। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। दीर्घ स्वर कितने होते हैं? पहला क्वेश्चन जो है हमारा कि दीर्घ स्वर कितने होते हैं। तो दीर्घ स्वर हमारे कितने होते हैं दोस्तों? स्वरों को संस्कृत में अच कहते हैं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है, बहुविकल्पी में भी आ सकता है और लिखने को भी आ सकता है कि अच प्रत्याहार में कितने वर्ण होते हैं। तो अच प्रत्याहार में आपके टोटल जो है स्वर आते हैं, यानी स्वरों का समूह आपका अच प्रत्याहार में आता है। तो दीर्घ स्वरों की संख्या आठ है। कौन कौन सी है? बड़ा आ, ई, उ, री, ए, आई, ओ, औ, ये आपके आठ हैं। बचे पाँच, पाँच आपके हैं ह्रस्व, ह्रस्व स्वर यानी कि जिनमें एक मात्रा का समय लगता है। क्लियर? तो आठ पाँच तेरह, टोटल आपके स्वर कितने हैं? तेरह हैं। अनुस्वार तथा अनुनासिक का एक एक उदाहरण दीजिए। अब ये अनुना-, अनुस्वार अनुनासिक क्या है दोस्तों? अनुस्वार किसे कहते हैं? अनुस्वार अंक, अंक कहते हैं, यानी कि जैसे ये अंक की बिंदी लगती है जिसपे। और अनुनासिक, अनुनासिक होता है जिनका उच्चारण नाक से होता है, जैसे अंगा, इया, माना, ड़। क्लियर? तो अनुस्वार का उदाहरण क्या हो जाएगा? जैसे कि धर्मम चर यानी धर, धर्म चर, गंगा हो जाएगा, अंग हो जाएगा, ये सब आपके अनुस्वार हो जाएंगे। अनुनासिक में हो जाएगा आपका दिग्धन नाथ यानी कि दिंगनाथ। जहाँ पर कहीं भी अंग, इया जैसे शब्द आ जाएं वो सब आपके अनुनासिक होंगे, यानी जो का वर्ग, चा वर्ग, का टा वर्ग, ता वर्ग, पा वर्ग होता है उसका पंचम वर्ण अनुनासिक होता है। आपका इस तरीके से क्वेश्चन भी आ सकता है कि अनुनासिक वर्ण टोटल लिखिए, तो अनुनासिक वर्ण आप लिख सकते हैं वर्ग का पंचम अक्षर। आपका महेश्वर सूत्र इम दड़नम में आता है, ये आपका सातवां महेश्वर सूत्र है। इम, इम डड़नम, इम डड़नम आपका वो आता है, उसमें पूछ सकता है, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि किस महेश्वर सूत्र के किस वर्ण, यानी कि जो अनुनासिक वर्ण हैं वो टोटल किस महेश्वर सूत्र में आते हैं, तो सातवें महेश्वर सूत्र इम डड़नम में आता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वांग, वांगमयम शब्द का संधि विच्छेद कीजिए और संधि का नाम लिखिए। तो वांगमयम यानी का का अंग में परिवर्तन हो रहा है, अंगा में, तो यहाँ पर वांगमयम समझ में ही आ रहा है कि यहाँ पर ये अनुनासिक वर्ण है, तो यहाँ पर अनुनासिक व्यंजन संधि हो जाएगी। क्लियर। जो का का अंगा में परिवर्तन हो रहा था, एक, एक अनु, उसमें व्यंजन संधि में जो जसत्व संधि थी, व्यंजन संधि के अंदर जो भेद था जसत्व संधि, जसत्व संधि के भी दो भेद थे, पदांत आपदांत। तो जिसमें एक हो, एक नियम था कि का का तीसरे वर्ण में हो रहा था, क ख ग ग में हो रहा था परिवर्तन, जैसे कि वागदयम, इस तरीके से। और एक था कि का का पंचम वर्ण यानी अंगा में परिवर्तन हो रहा था, चाकाइया में, इस तरीके से, यानी झल का जस में और झल का अनुनासिक वर्णों में। क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वाणी के कितने रूप होते हैं? तो वाणी के चार रूप होते हैं। कौन कौन से? परा, पश्चती, पश्चंती, मध्यया, बैरबरी। ये वाणी के चार भेद होते हैं, यानी बोलने के चार तरीके होते हैं, परा, पश्चंती, मध्यमा और बैरबरी। क्लियर। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? तो वर्णमाला को हमारे दो भागों में बांटा गया है, स्वर तथा व्यंजन। तो वर्णमाला के यही भेद भी होंगे। हा का उच्चारण स्थान कहाँ है? हा का उच्चारण स्थान दोस्तों कंठ है। कंठ हा का भी है और का वर्ग का भी है उच्चारण स्थान, का वर्ग का भी। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टा का उच्चारण स्थान क्या है? तो ता का मूर्धा है, टा का जो है मूर्धा है, और टा का कौन सा उच्चारण स्थान है? ये वाला सा, यानी इसको क्या बोलते हैं? पिट चुर्रा सा, ये मूर्धन्त सा है। उसके बाद चा वर्ग का तालव्य है, और तालव्य कौन से सा का है? एक इस सा का भी उच्चारण स्थान तालव्य है। क्लियर। चा वर्ग और शा का स्थान जो उच्चारण स्थान है वो तालव्य है, और ई ई जो स्वर में ई ई छोटी बड़ी है वो भी तालु से बोली जाती है। फिर पा वर्ग, पा वर्ग का उच्चारण स्थान है ओष्ठ। क्या है दोस्तों? ओट, ओष्ठ यानी ओठ से। बोल के देख लीजिए आप लोग, प फ ब भ म।
यानी ऊपर वाला ओंठ नीचे वाले ओंठ से स्पर्श कर रहा है। त, थ, द, ध, न से प्रारंभ शब्दों का उच्चारण स्थल क्या है? यानी कि जो ता वर्ग है वो कहाँ से बोला जाता है? तो ता, थ, द, ध, न बोल के देख लीजिए, जीभ जो है आपकी वो दांत में टच कर रही है, यानी स्पर्श कर रही है, तो दंत होगा। और दंत किस सा का उच्चारण स्थान है? दंत ये वाले सा का भी उच्चारण स्थान है। अशुद्ध, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशुद्ध उच्चारण का कोई एक कारण बताइए। तो अशुद्ध उच्चारण के वैसे बहुत कारण हो सकते हैं, जैसे कि माता पिता तथा परिजनों का अशिक्षित होना। अशुद्ध उच्चारण यानी कि जैसे बहुत लोग होते हैं ना कि थोड़ा सा अजीब बोलते हैं, यानी कि कुछ चीज़ों को अजीब तरह से बोलते हैं। जैसे कि कोई भी चीज़ आप ले लीजिए, बहुत लोग सा सा, ये जो ऊष्म व्यंजन होते हैं इसी में बहुत लोग कहीं पे ज़्यादा एनर्जी लगानी चाहिए, ज़्यादा ही लगा देते हैं, कुछ बोलने में स्पष्टता नहीं आती है, तो वो उनका अशुद्ध उच्चारण के कारण होता है। या तो वो चीज़ों को समझ नहीं पाते या तो वो उच्चारित नहीं कर पाते। तो ये कमियां आती क्यों हैं? ये उनके माता पिता के अशिक्षित होने से आती है, परिजनों के अशिक्षित होने से आती है, गलत सामाजिक वातावरण में बैठते हैं उसके कारण आती है। और सबसे बड़ा कारण है कि यदि उन्हें जो शिक्षक पढ़ा रहा है वो गलत उच्चारण कर रहा है तो स्टूडेंट के अंदर भी वही क्वालिटी आ जाएगी। और नेक्स्ट चीज़ होती है, कुछ बच्चे होते हैं हकलाते तुतलाते हैं, उनकी ज़बान यानी कि पूर्ण रूप से नहीं कह सकते कि वो वाकबाधित, लेकिन हाँ कुछ वाकबाधित में केवल ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही जो ना बोल पाए वही वाकबाधित में आते हैं, नहीं, जिनको हल्का भी बोलने में प्रॉब्लम है, हकलाते हैं, तुतलाते हैं, या फिर कोई और प्रॉब्लम है, एक्सीडेंट के दौरान बाद में कोई प्रॉब्लम आई है, उनकी आवाज़ चली गई, तो वो सब वाकबाधित में आते हैं। क्लियर। फिर नेक्स्ट है, संधि के मुख्य रूप से कितने भेद हैं? तो हम लोगों ने तो बहुत अच्छे से पढ़ा है कि संधि के भाई तीन भेद हैं। कौन कौन से हैं? स्वर संधि, व्यंजन संधि और तीसरा कौन सा था? विसर्ग संधि। तो दोस्तों ये जो स्वर संधि है इसको क्या बोला जाता है? अच। अच एक हमारा प्रत्याहार है और इसको हल, हल भी हमारा एक प्रत्याहार है। विसर्ग को विसर्ग भी बोला जाता है। क्लियर। तो तीन संधि के भेद हैं हमारे, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। गुण संधि किसे कहते हैं? अब बात आई कि गुण संधि किसे कहते हैं, तो चैप्टर में तो हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, तो उम्मीद कर रही हूँ कि आप लोगों को इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी। बस हम लोग रिवीजन कर रहे हैं, अपनी तैयारी को और बेहतर बना रहे हैं।
तो गुण संधि क्या थी भाई? जहाँ पर ह्रस्व और दीर्घ आ, यानी ह्रस्व आ दीर्घ, ह्रस्व आ दीर्घ आ के पश्चात यदि ई, छोटी, छोटा उ, री, री में से कोई भी स्वर आता है तो वर्णों के स्थान पर क्या हो जाता है भाई? क्या हो जाएगा? एक सेकंड में बताती हूँ क्या हो जाएगा। अगर ये ह्रस्व आ और ह्रस्व ई मिलेगा तो क्या बनेगा? ए। और बड़ा आ बड़ी ऊ मिलेगा तो बड़ा आ छोटा ऊ मिलेगा तो क्या बनेगा? ओ। उसके बाद इसमें अगर छोटा आ या बड़ा आ किसी में भी री मिलेगा तो क्या बनेगा? अर। दोनों हो सकते हैं, इसमें से ह्रस्व आ दीर्घ आ कोई भी हो, बस अगर इन इन दोनों में ई मिल गया तो ए बन जाएगा, इन दोनों में ऊ मिल गया तो ओ बन जाएगा, इन दोनों में री बन गया मिल गया तो अर हो जाएगा, और इन दोनों में से किसी से भी ली मतलब कि ली मिल गया तो यहाँ पर अल होगा। तो इसी संधि को गुण संधि कहते हैं। उदाहरण में महर्षि, देवर्षि, ये सब उदाहरण हैं। उसके बाद है फिर व्यंजन संधि। व्यंजन संधि किसे कहते हैं? जहाँ किसी व्यंजन का किसी बाद वाले व्यंजन वर्णों के साथ मेल हो जाता है, परस्पर मिलने पर जो परिवर्तन होता है वही व्यंजन संधि कहलाती है। यानी व्यंजन संधि क्या है कि जहाँ पर किसी व्यंजन का किसी बाद वाले व्यंजन वर्ण के मिलने से मेल हो जाता है, यानी मिल जाता है, तो जो परिवर्तन होता है वही व्यंजन संधि कहलाती है। व्यंजन संधि का उदाहरण देख लेते हैं, जैसे वाग्दयम, वांग्मयम, ये सब हमारे व्यंजन संधि के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है फिर विसर्ग संधि। विसर्ग संधि क्या है? जहाँ विसर्गों के साथ स्वर या व्यंजन के मिलने से कोई विकार होता है, यानी विसर्ग, ये हमारे विसर्ग हैं। विसर्गों के साथ कोई स्वर या व्यंजन मिल जाता है तो वहाँ पर जो विकार होता है वही विसर्ग संधि कहलाता है। क्लियर। समास के कितने भेद होते हैं? तो समास के हमारे समास कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर गलत लिखा हुआ है कि समास के भेद पांच हैं, समास के भेद छह होते हैं। कौन कौन से? तत्पुरुष समास, बहुव्रीहि समास, अव्ययीभाव समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास। ये हमारे छह भेद होते हैं। द्वंद्व समास क्या है? जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं वही द्वंद्व समास कहलाता है। जैसे, और इसको जोड़ने में चा का प्रयोग होता है। जैसे पितरो, माता चा पिता चा, यानी इसमें दोनों का समूह है, माता चा पिता चा। क्लियर।
जैसे राम लक्ष्मणो, रामाचा लक्ष्मणोचा, यानी राम और लक्ष्मण। उसके बाद आता है कि द्वंद्व समास के कितने भेद हैं, तो द्वंद्व समास के भी तीन भेद हैं। कौन कौन से हैं द्वंद्व समास के तीन भेद कौन कौन से हैं? पहला है इतरेतर द्वंद्व, दूसरा समाहार द्वंद्व और तीसरा एक शेष द्वंद्व। वैसे सिर्फ भेद ही पूछता है, बाकी इससे क्वेश्चंस आते नहीं हैं। एक बस मेन वही पूछता है कि द्वंद्व समास के उदाहरण क्या हैं, या फिर लिखने को डिटेल में आ गया कि द्वंद्व समास लिखिए क्या है और उसके उदाहरण क्या हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्विगु समास क्या है। द्विगु समास जिसका प्रथम पद जो है संख्यावाची होता है वो द्विगु समास कहलाता है। जैसे त्रिलोकी, त्रिनयन, ये सब हमारे द्विगु समास हैं। अब समास क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समास क्या है भाई, अर्थ लिखिए। तो समास का शाब्दिक अर्थ होता है संक्षेप या संक्षेपीकरण। दो या दो से अधिक शब्दों का मिलकर जब उसमें विकार उत्पन्न होता है तो वो समास कहलाता है। आपको इतना सब याद करने की जरूरत नहीं, आप इतना याद करिए कि समास का अर्थ होता है संक्षेपीकरण या संक्षेप, यानी शब्दों को छोटा करना। दो या दो से अधिक वाक्यों का मिलकर, वाक्यों या शब्दों का मिलकर मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है वही समास कहलाता है। और दो या दो से अधिक शब्दों, दो या दो से अधिक वर्णों के मिलने से जो विकार उत्पन्न होता है वो संधि कहलाता है। संधि का अर्थ क्या होता है? मेल। क्लियर। उसके बाद कर्मधारय समास किसे कहते हैं? अब कर्मधारय समास, कर्मधारय समास में दोस्तों दो पद तो होते हैं, उत्तर पद, उत्तर पद और पूर्व पद, दोनों पद होते हैं। लेकिन इसमें क्या है, एक विशेषण, एक पद विशेषण होता है, दूसरा विशेष्य होता है, या एक उपमेय होता है, दूसरा उपमान होता है। तो ये मिलकर कर्मधारय समास बनते हैं, यानी ये विशेषता बताते हैं। जो कर्मधारय समास में होता है इसमें एक पद विशेषण होता है, एक विशेष्य होता है, या एक उपमान दूसरा उपमेय होता है। यानी कि कुल मिला के ये जो समास होते हैं ये विशेषता बताते हैं। जैसे नील कमल, घनश्याम, ये सब इसके उदाहरण हैं। नेक्स्ट है तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास इसमें उत्तर पद प्रधान होता है, यानी इसमें बाद वाला जो पद है वो प्रधान होता है। प्रथम पद में द्वितीया से लेकर सप्तमी तक की विभक्तियां लगती हैं, यानी जो हमारा तत्पुरुष समास है इसमें कहा गया है कि पहली बात तो इसमें उत्तर पद प्रधान होता है, और दूसरी बात ये कि इसमें जितने हमारे कारक चिन्ह हैं द्वितीया से लगाकर सप्तमी तक, ये सब इसमें लगती हैं, यानी कि ये भेद हैं तत्पुरुष समास के। इसका विग्रह विग्रह जो है विभक्ति के अनुसार किया जाता है। जैसे राजपुत्र यानी राजा का पुत्र, तो इसमें कौन सी विभक्ति है? कर्ता ने कर्म संबंध है, का की के। क्लियर।
फिर है जैसे रसोई घर, रसोई के लिए घर, तो इसमें कौन सा वो हो जाएगा? संप्रदान के लिए, चतुर्थी विभक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुव्रीहि समास क्या है। अब बहुव्रीहि समास क्या है, इसमें दोनों पद प्रधान ना होकर किसी तीसरे पद की विशेषता बताती है वो बहुव्रीहि समास होती है। यानी कि इसमें ना तो उत्तर पद प्रधान होगा ना तो पूर्व पद प्रधान होगा, इसमें जो कोई तीसरा ही पद प्रधान होता है तो वो बहुव्रीहि समास कहलाता है। जैसे कि दशानन, यानी दशानन हो जिसके, अर्थात रावण। चक्रपाणि, चक्र हो जिनके हाथों में, कौन है? भगवान विष्णु। क्लियर। बहुव्रीहि समास के कितने भेद होते हैं? तो बहुव्रीहि समास के हमारे दो भेद होते हैं। कौन कौन से होते हैं? एक होता है समानाधिकरण बहुव्रीहि और एक होता है व्यवधिकरण बहुव्रीहि। क्लियर। उसके बाद है कि नए धन अक्का में कौन सी संधि है? तो नए धन अक्का दोस्तों नयक नायका, नए धन अक्का मतलब नायका, तो इसमें कौन सी संधि होगी? जिसमें आए, आए, औ, आओ, ये शब्द मिलकर बने वो हमारी अयादि संधि कहलाती है। क्लियर। अवनीशः में कौन सी संधि है? दोस्तों बड़ी की, जहाँ भी बड़ी की मात्रा, बड़ा का डंडा दिख जाए, बड़ा का डंडा नहीं सॉरी बड़ा की मात्रा, तो वहाँ दीर्घ संधि होगी। महेश में कौन सी संधि होगी? दोस्तों गुण संधि होगी, क्योंकि जहाँ भी एक ही मात्रा दिख जाए आपको वहाँ गुण संधि होगी। देवालय, यहाँ भी बड़ा का डंडा है बीच में, तो यहाँ क्या हो जाएगा? दीर्घ संधि। वसुधैव में कौन सी संधि? दोस्तों जहाँ एक एक ही मात्रा दिख जाए वहाँ गुण संधि, और जहाँ दो दिख जाए वहाँ वृद्धि, वृद्धि मीन्स वृद्धि हो गई। नेक्स्ट है पितरे किस विभक्ति का, पितरे किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? पितरे, पितरे हमारा चतुर्थी विभक्ति एक वचन है। दोस्तों शब्द रूप हमने ट्रिक से आपको बनाने सिखाए हैं, तो जो लोग आज पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं वो पिछली वीडियो देख लें, क्योंकि प्लेलिस्ट में आपको बिल्कुल फ्री सारी वीडियो हैं चैप्टर वाइज वो भी, और हैंड रिटन नोट्स के माध्यम से आपको पढ़ाया गया है। चैप्टर वाइज कोई भी चैप्टर नहीं छोड़ा गया, वो चाहे थ्योरी का हो चाहे जो हो, आपका संपूर्ण सिलेबस कंप्लीट कराया गया है सारे सब्जेक्टों का, संस्कृत का ही नहीं सारे सब्जेक्टों का। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजन का राज्ञ रूप किस विभक्ति से बना है? तो ये भी चतुर्थी विभक्ति में है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन में है।
नेक्स्ट है कि नदी शब्द का नद्या रूप किस विभक्ति से बना है? तो नद्या पंचमी षष्ठी में बना है, यानी कि पंचमी और षष्ठी, पंचमी और षष्ठी में बना है, यानी कि पंचमी में भी बनता है नद्या और षष्ठी में भी बनता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रामाणाम रूप किस विभक्ति व वचन का है? तो रामा रमा राम जो है षष्ठी विभक्ति बहुवचन है। रामेभ्य रमाभ्याम रमेभ्य वो है ना षष्ठी में आप, षष्ठी में आपका है ना रामस्य रामयो रमाराम, यानी आपकी षष्ठी विभक्ति बहुवचन है। उसके बाद नेक्स्ट है कि धेनु का विभक्ति और वचन क्या है? सप्तमी विभक्ति और एक वचन। धेनु में भी सप्तमी विभक्ति और एक वचन होगा। उसके बाद है गुरुवे किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी सॉरी पितृ शब्द का षष्ठी एक वचन का रूप है पितु। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राग राज्ञा किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? तो राज्ञा जो है द्वितीय विभक्ति और बहुवचन का रूप है। भगवान किस विभक्ति एवं वचन का रूप है? तो भगवान जो है प्रथमा विभक्ति का एक ही वचन का रूप है। क्रिया किसे कहते हैं? जिस शब्द के द्वारा किसी कार्य में होने या करने का पता चले उसे क्रिया कहते हैं और इसी क्रिया को संस्कृत में धातु कहते हैं। इसी से धातु रूप बनते हैं। धातु किसे कहते हैं? क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। जैसे पठ, गम, हस यानी पढ़ना, जाना, हंसना, खेलना, क्रीडंती, ये सब क्रीडंती, ये सब हमारे धातु हैं। भू धातु लोट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन क्या होगा? भवति भवति क्या होगा? भू भू धातु लोट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन क्या होगा? तो ये होगा हमारा भवंतु, क्योंकि लोट लकार पूछा है ना, इसलिए भवंतु होगा। अगर लट लकार पूछता तो भवति भवता भवंती होता तब जाके। फिर अश धातु लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में क्या होगा? भवष्यति भवष्यता भवष्यन्ति, यानी भवष्यति होगा। अस मीन्स होता है आन, मतलब कि आना।
नेक्स्ट है फिर गम धातु विधिलिंग लकार उत्तम पुरुष एक वचन क्या होगा? गच्छेयम। पठ धातु के विधिलिंग लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप क्या होगा? पठे। पीताम्बर में कौन सा समास है? पितधन अंबर, इसमें कोई तीसरा ही पद है, यानी पीला है अंबर जिसका, तो इसमें कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास। पितरों में कौन सा समास होगा? पिता चा माता चा, यानी द्वंद्व समास, दोनों पद प्रधान है, माता भी पिता भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है त्रिलोचना में कौन सा समास है? भाई पहला जो पद है वो संख्यावाची है, इस वजह से द्विगु समास। राम कृष्णों में कौन सा समास? भाई राम भी प्रधान है कृष्ण भी प्रधान है, रामा चा कृष्णो चा द्वंद्व समास हो जाएगा। राज पुरुषा में कौन सा समास होगा? राजा का पुरुष, राज के लिए पुरुष, ऐसे बनेगा, राज के लिए पुरुष या राज का पुरुष, तो यहाँ पर तत्पुरुष समास होगा, यानी विभक्ति का लोप हो रहा है। हरिहरों में कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास होगा। उसके बाद नेक्स्ट है नीलांबर में कौन सा समास होगा? नीला है अंबर जिसका, यानी भगवान शिव की बात हो रही, बहुव्रीहि समास। कारक कितने होते हैं? संस्कृत में कारक छह होते हैं, होते तो वैसे हिंदी में आठ हैं, लेकिन संस्कृत में छह ही माने जाते हैं। कर्ता कर्म चा करणे चा संप्रदाने तथैव चा अपादानाधिकरणे इत्याहु कारका, कारकाणि षट। हिंदी में कारकों की संख्या आठ है। रामेण सह सीता वनम गतवती वाक्य में रामेण पद में कौन सी विभक्ति है? दोस्तों रामेण तृतीया विभक्ति है, यानी कर्ता ने कर्म को करण के साथ, राम जो है राम सीता के साथ वन गई। दशरथ से दशरथ से पुत्रः वनम अगमत में दशरथ शब्द में कौन सी विभक्ति है? इससे आप लोग गेस कर सकते हैं। वैसे विभक्ति हमने आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ाई है, षष्ठी विभक्ति यानी संबंध बता रहा है। दशरथ का जो पुत्र है वो वन को गया। राम अश्वेन गच्छति में कौन सा कारक विभक्ति है? तो इसमें करण कारक तृतीया विभक्ति हो जाएगी। गुरुवे नमा यानी किसी को नमस्कार कर रहे हैं, ऐसी बात में हमारी कौन सी कारक हो जाएगा? हमने नियम कारकों के पढ़े हैं तो संप्रदान कारक यानी समास चतुर्थी विभक्ति हो जाएगा। श्री गणेशाय नमः, इसमें भी संप्रदान कारक यानी किसी को नमस्कार करेंगे तो वो हमारा वहाँ पे संस्क-, चतुर्थी विभक्ति हो जाएगा।
फिर नदिषु गंगा श्रेष्ठा, यानी नदियों में गंगा श्रेष्ठ है, अधिकरण हो जाएगा में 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 पर ऊपर का लोप हो जा रहा है तो अधिकरण कारक सप्तमी विभक्ति होगा। ज्ञानम भारम क्रिया बिना श्लोक का क्या अर्थ है? यानी उपयोग में ना आने वाला ज्ञान भार के समान होता है। दोस्तों ये पंक्तियाँ आपको याद करनी बहुत ही आवश्यक हैं क्योंकि आपके एग्जाम में इससे एक आधा क्वेश्चन आ ही जाता है, आधा नहीं एक आ जाता है, वो भी दो नंबर का भी आ सकता है। विद एक बार फिर से रिपीट करती हूँ, ज्ञानम भारम क्रियाम बिना, यानी इस श्लोक का क्या अर्थ है? उपयोग में ना आने वाला ज्ञान भार के समान होता है। नेक्स्ट है फिर विद्या धर्मेण शोभते, यानी विद्या धर्म से ही शोभा देती है। करण कारक का चिन्ह क्या है? से या के द्वारा। यहाँ पर जो से है वो किसी साधन की बात करता है, अलग होने की बात नहीं करता, बट जो पंचमी विभक्ति अपादान कारक है वहाँ पर से अलगाव करता है, अलग होने का वो होता है। अधिकरण कारक का क्या है चिन्ह? अधिकरण कारक जो है सप्तमी विभक्ति है। हाँ, अधिकरण जो है राइट सप्तमी ही है विभक्ति में पर ऊपर। सुलेख का क्या अर्थ है? सुलेख का अर्थ होता है सुंदर और स्पष्ट लिखना। सुलेख का क्या अर्थ होता है? सुंदर और स्पष्ट लिखना। सुलेख एक प्रकार की नकल भी है। क्लियर, राइटिंग जिसको बोलते हैं। ये चैप्टर हमने आप लोगों को बहुत ही अच्छे से पढ़ाया है। अनुलेख क्या है? किसी भी चीज़ कोई लिखी हो उसका ठीक वैसे ही लिख देना अनुलेख, यानी किसी की नकल करना। श्रुतलेख यानी सुनकर लिखना। प्रत्यय कितने प्रकार के होते हैं? तो प्रत्यय प्रधान रूप से दो प्रकार के होते हैं, कृदंत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। दोस्तों जो कृदंत प्रत्यय होते हैं ये हमारे धातु में लगते हैं। अब पूछेंगे आप लोग कि ये धातु क्या है, तो धातु क्रिया का मूल रूप होता है, यानी पढ़ना, लिखना, खाना पीना, जितनी भी एक्टिविटी करते हैं हम लोग वो सब हमारी क्या होती हैं? धातुएं होती हैं। तद्धित तद्धित प्रत्यय क्या होता है हमारा? शब्द, यानी संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण। क्लियर। संस्कृत में उपसर्गों की संख्या कितनी मानी गई? तो संस्कृत में उपसर्गों की संख्या 22 मानी गई है। उपसर्ग क्या होते हैं? तो उपसर्ग वे शब्दांश होते हैं जो किसी शब्द के पूर्व यानी पहले जुड़कर उसमें परिवर्तन कर देते हैं, वे उपसर्ग कहलाते हैं। जैसे कि प्रहार, यानी हार में प्रा जुड़ने से हो गया प्रहार। अभिमान, अभिज्ञान, परिध, पर्यावरण, ये सब हमारे क्या हैं? उपसर्ग हैं। परि, अभि, नी, प्रा, ये सब हमारे उपसर्ग हैं। वाच्य क्या है? वाच्य किसी बात को कहने का ढंग वाच्य कहलाता है, यानी कि कहाँ पर कर्ता की प्रधानता हो रही है, कहाँ पर कर्म की प्रधानता हो रही, कहाँ पर भाव की प्रधानता हो रही है, वो हमारा वाच्य कहलाता है। यानी किसी बात को हम किस तरीके से दूसरे से कहते हैं, उसमें वही तरीका हमारा वाच्य कहलाता है। वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? तो वाच्य हमारे तीन प्रकार से होते हैं, कृतवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। कृतवाच्य में कर्ता की प्रधानता, कर्मवाच्य में कर्म की प्रधानता, भाववाच्य में भाव की प्रधानता। एक मैं आपको एग्जाम्पल लेके बताती हूँ, जैसे कि कृतवाच्य है कि सीता पुस्तक पढ़ रही है, कर्मवाच्य सीता के द्वारा पुस्तक पढ़ी जा रही है, भाववाच्य सीता से पुस्तक नहीं पढ़ी जा रही है। क्लियर? वी उपसर्ग लगाकर पांच शब्द बनाइए। दोस्तों इसी तरीके क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। कोई उपसर्ग दे देगा, उससे बोलेगा कि चार पांच बनाइए, मतलब कि चार पांच शब्द बनाइए उपसर्ग से, इस उपसर्ग से बनने वाले शब्द बनाइए। तो आपको अगर याद होगा, एक बार आप रीड करेंगे तो अच्छे से बना पाएंगे। और हाँ, कुछ हमारे ऐसे शब्द होते हैं जो दो दो उपसर्गों से मिलकर बनते हैं, वैसा भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में आया था। ये सॉल्व करने के बाद, ये जब पवन सीरीज हमारी समाप्त हो जाएगी, उसके बाद हम लोग previous year question paper solve करेंगे सोलह से लगाकर उन्नीस तक। तो वी उपसर्ग से लगाकर पांच शब्द बनाइए, तो कौन कौन सा बन सकता है? जैसे कि विहार, विजय, विवाद, विराम, विदेश इत्यादि। ओके, अनु उपसर्ग से के प्रयोग करके तीन शब्द बनाइए, अनुरोध, अनुगमन, अनुग्रह, अनुलोम, ये सब हैं। प्र उपसर्ग के प्रयोग से कोई चार शब्द, प्रहार, प्रगति, प्रतीक, प्रचार, प्रसार, प्रमार, ये सब हमारे प्रा के उपसर्ग हैं। अब आता है कि तव्यत यानी तव्य प्रत्यय से कोई दो शब्द बताइए। तो पठ, तव्य जो है हमारा कृत्य वा कृत्य जो प्रत्यय है, कृदित प्रत्यय है, उसी का भेद है। तो इसमें जो है तव्यत जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? और ये हाँ, जो कृत प्रत्यय होते हैं ये हमारे धातुओं में जुड़ते हैं, तो ये हमारी पठ और क्रिय जो है ये हमारी धातु है। तो पठ में जब तव्यत प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? पठिभ्यम हो जाएगा। क्रि में तव्यत प्रत्यय जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा? कृत्य, कृत्यम हो जाएगा। क्लियर, यानी कर्तव्यम हो जाएगा। कित प्रत्यय के प्रयोग से चार शब्द बनाइए। दोस्तों कित में हमने आपको बताया कि कित में ये का साइलेंट हो जाता है, ता बचता है। तो कित प्रत्यय भी हमारा जो है यानी कि जो हमारा कृत प्रत्यय है उसी का उपभेद है कित और कितवतु। तो ये कित में जब ये भी धातुओं में ही लगता है तो हंस में जब कित प्रत्यय लगेगा तो हसितम हो जाएगा, भू में कित प्रत्यय लगेगा तो भूतम हो जाएगा, दा में कित प्रत्यय लगेगा तो दत्तम हो जाएगा यानी देने वाला, ग्रह में कित प्रत्यय लगेगा तो ग्रहितम हो जाएगा। क्लियर। प्रत्यय को परिभाषित कीजिए। प्रत्यय वे शब्दांश होते हैं जो किसी शब्द के अंत में जुड़कर उनमें परिवर्तन कर देते हैं, वह प्रत्यय कहलाते हैं। प्रत्यय हमारे दो प्रकार के होते हैं, कृदंत प्रत्यय और तद्धित प्रत्यय। संस्कृत शिक्षण में उपयुक्त उपकरणों का नामोल्लेख कीजिए, यानी संस्कृत शिक्षण के दौरान कौन कौन से उपकरण उपयोग करे जाते हैं उनका उल्लेख करिए। तो श्यामपट्ट सभी को पता है, सारे सब्जेक्टों में यूज होता है। चार्ट भी सारे सब्जेक्टों में यूज होता है, हरित पट्ट भी यूज होता है, मानचित्र भी यूज होता है। क्लियर। पितृ शब्द रूप पंचमी विभक्ति के तीनों वचन लिखिए। तो पितु, पितृभ्याम, पितृभ्य, ये हमारे पंचमी विभक्ति के पिता शब्द रूप हो जाएंगे, ये ऋकारांत पुल्लिंग शब्द होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दोस्तों ये 2016 के पूछे गए क्वेश्चन हैं। झलाम जशोवंते किस संधि का सूत्र है? तो झलाम जशोवंते हमारा जसत्व संधि पदांत का सूत्र है। इसमें जो जस, इसमें क्या हो रहा था कि जो <coughs> सॉरी, यदि वर्ग के प्रथम, द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ और या, र, ल, व में से कोई वर्ण हो तो वो वर्ग के तृतीय वर्ण हो जाते हैं। जो हमारा झल प्रत्याहार है, झल प्रत्याहार वो जस में आदेशित हो रहा है। जस प्रत्याहार, जस में प्रत्येक वर्ग का तृतीय वर्ण आता है। जैसे दिग्धन अंबरा यानी दिगंबरा, जगत धन ईशा यानी जगदीशा। क्लियर। अश धातु के लंग लकार का रूप उत्तम पुरुषों के तीनों वचनों में लिखिए। अशाम, आश, आश्म। क्लियर। अभी उपसर्ग लगाकर कोई चार शब्द बनाइए, 2016 का पूछा हुआ है दोस्तों। अभिज्ञान, अभिगमनम, अभिज्ञानम, अभिमुखम। पश्यन, पश्यन शब्द के धातु एवं प्रत्यय बताइए, इसमें कौन सा धातु है और प्रत्यय लगा। पश्यन का मतलब होता है दृश्य यानी देखना, देखने की धातु है ये और इसमें सत्य प्रत्यय लगा हुआ है, अपने स्थान पर अन आदेश कर रहा था। रमाय गाम ददति में कौन सा है? यहाँ देना, किसी को उपहार दिया जा रहा है, तो इसमें चतुर्थी विभक्ति होगी। राम गाय दे रहा है, दान कर रहा है, कभी नहीं वापस लेगा। चतुर्थी विभक्ति एक वचन है। गुरु शब्द के सप्तमी विभक्ति के तीनों वचनों को लिखिए, तो क्या होगा? सप्तमी विभक्ति गुरो, गुरुओ, गुर्रो, गुर्रो और गुवो।
गंगुरुसु, ये होंगे हमारे गुरु शब्द के सप्तमी विभक्ति। नायिका का संधि विच्छेद कीजिए तथा संधि का नाम बताइए। दोस्तों जहाँ पर भी अक्का यानी औ आओ अय आय, जहाँ पर आए अयाद संधि, नय धन अक्का यानी नायिका अयाद संधि। उसके बाद है क्वेश्चन कि गम धातु के कत्वा प्रत्यय लगाकर शब्द बनाइए। तो गम में कत्वा प्रत्यय लगेगा तो क्या हो जाएगा? गमत्वा, यहाँ पर क साइलेंट हो रहा है, त्वा, क्लियर। उसके बाद है अक प्रत्यय के अंतर्गत कितने वर्ण आते हैं। तो जब तक आप लोगों को महेश्वर सूत्र नहीं याद होंगे तब तक आप नहीं बना सकते। पहला महेश्वर सूत्र था आ ई उ आ ई उ आ ई उ ड़ा, आयुड़, आ ई उ ड़ा, री री का। तो इसमें पूछ रहा है कि अक प्रत्याहार यानी कि यहाँ से यहाँ तक ये ले लिए अगर तो क्या बचेगा? ई ई उ ड़ा, ई उ री री, यानी कि ये हमारे तीन वर्ण आ रहे हैं, तीन ये और दो ये, पांच वर्ण आ रहे हैं अक प्रत्याहार में। नेक्स्ट है गम धातु में कोई दो उपसर्ग लगाकर शब्द बनाइए। तो क्या क्या बन सकता है गम धातु में? दो उपसर्ग जैसे प्रतिगमनम और अनुगमनम जैसे शब्द बना सकते हैं। इसमें अनु प्रत्यय और प्रति प्रति प्रत्यय लगाकर। दोस्तों उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी और आप लोग इसी तरीके से अपना रिवीजन करिए और पेपर की बेहतर तैयारी करिए। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब, और आप लोगों ने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया तो वो ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ से आपको सारा जो भी क्लास होते हैं सारे नोट्स आपको वहाँ पे उपलब्ध करा दिए जाते हैं, तो आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। दोस्तों आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जब आप शेयर करेंगे और काफ़ी ज़्यादा बच्चे हमसे जुड़ेंगे तो हम उससे मोटिवेट होंगे, तो आप लोगों के लिए और अच्छा स्टडी मटेरियल लाने का पूरा प्रयास करेंगे। Thank you class.